हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। रुख करते हैं झारखंड की तरफ। जैसा कि आप सभी छात्रों को पता है कि झारखंड सचिवालय सहायक की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है कॉमन ग्रेजुएट लेवल के लिए। झारखंड सचिवालय में यहाँ पर बता दें आपको दोस्तों कि एक नया एडवर्टीजमेंट अपडेट किया गया है, एक नया नोटिफिकेशन आया है जो कि अभी 10 जुलाई को इसको अपडेट किया गया था। इस नोटिस को समझने का आप प्रयास करेंगे क्योंकि इस नोटिस में एज कैलकुलेशन को लेकर कुछ बातें कही गई हैं। वो कौन-कौन से छात्र होंगे जो इनका एज में यहाँ पे छूट मिल सकेगा, इस बात को यहाँ पे पुष्टि किया गया है। तो आप नीचे आएंगे और यहाँ पे जो है आपको ये सेक्शन दिखेगा और व्यू न्यू वाले सेक्शन पे आप जो क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर जो है इस सेक्शन में जो कि इम्पोर्टेंट नोटिस दिया गया है झारखंड, अ, C G L J G G L C C E 2023 को लेकर ये एडवर्टीजमेंट नोटिस डाल, डाला गया है यहाँ पे। तो चलिए आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ये 10 तारीख का अपडेट है दोस्तों। अब इस नोटिफिकेशन को मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से झारखंड समान स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 को लेकर। इसके लिए दोस्तों आपका एज कैलकुलेशन की बात की गई है इस वैकेंसी को लेकर। तो जो मिनिमम एज क्वालिफिकेशन होना चाहिए ये ध्यान में रखिएगा 21 साल है। ये आपका कब से, तो 2023, 1 अगस्त 2023 तक जो है आपका कम से कम 21 साल होना चाहिए अगर आप नए छात्र हैं, नए बार पहली बार इसका फॉर्म भर रहे हैं तो। लेकिन ये नोटिफिकेशन दिया गया है यहाँ पर विषयांकित परीक्षा में प्रकाशित विज्ञापन के संबंध में, इसके अंतर्गत झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2019। अब आप समझेंगे कि यहाँ पे 2019 कहने का क्या तात्पर्य है। तो 2019 में जो विज्ञापन संख्या था ये, ये 3/2019 था और ये जैसा कि आपको पता है कि ये बहाली की प्रक्रिया 2015 में भी आई हुई थी और 2015 में ही दो बार ये बहाली की प्रक्रिया ली गई, एक 14/2015 एडवर्टीजमेंट संख्या और कुछ बैकलॉग्स यानी कि पुरानी वैकेंसीज के बचे हुए सीट के ऊपर, है ना, तो 15/2015 करके जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया। तो आपको बता दें कि 2019, 2015 और 2015 ये तीन बार नोटिफिकेशन निकाला गया और कुल पदों की संख्या जो है 2000 से भी ज़्यादा है, 2017 या 2025 कुल पदों की संख्या यहाँ पे। अब यहाँ पे इसी वैकेंसी को लेकर देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, ध्यान से देख लीजिएगा कि इस प्रतियोगिता परीक्षा में यानी विज्ञापन संख्या 3/2019 में शामिल वैसे अभ्यर्थी जो विज्ञापन संख्या 14/2015 और 15/2015 में सम्मिलित रहे हों, उनके लिए अधिकतम उम्र सीमा के निर्धारण हेतु संदर्भ तिथि निम्न रूपेण निर्धारित की गई है।
तो जो लोग यहाँ पे इसका फॉर्म पहले भरे थे 2019 में या 2015 में, उनके लिए है ये उम्र सीमा का निर्धारण। अब एज क्राइटेरिया क्या है यहाँ पे उनके लिए, तो अगर आप एएसओ यानी कि देखिए सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का जो पोस्ट है, पहले ये सचिवालय सहायक का पोस्ट कहलाया करता था, तो ये सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का जो पोस्ट है इसके लिए आपको एज कैलकुलेशन जो है एक आठ दो हज़ार पंद्रह से कैलकुलेट किया जाएगा। जो भी छात्र यहाँ फॉर्म भर रहे हैं, जो कि यहाँ पर शामिल हैं वैसे अभ्यर्थी इस विज्ञापन संख्या में सम्मिलित रहे हों, यानी कि ये फॉर्म आपने पहले भरा होगा 2019 में, 2015 में, तो आपका एज ज़्यादा हो गया होगा, इसलिए सरकार जो है आपको यहाँ पे एज में रिलेक्शन दे रही है और आपका एज कैलकुलेशन जो काउंट किया जाएगा 2015 से किया जाएगा। अगर आप जनरल स्टूडेंट हैं तो आपकी 35 वर्ष उम्र सीमा है, तो ये जो है आपको छूट मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि एज जब 2015 से कैलकुलेट किया जाएगा तो आपका एज जो है सैंतीस भी हो गया है या छत्तीस भी हो गया है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। कैलकुलेट कर लीजिएगा, ये जो है आपको एक आठ दो हज़ार पंद्रह से आपका एज कितना हो रहा है। अब श्रम परिवर्तन पदाधिकारी को लेकर यहाँ पे अपडेट है, जिनका एज 2010 है ना, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी का है 2010 एज क्राइटेरिया, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी का एज क्राइटेरिया एक आठ दो हज़ार दस और अंचल निरीक्षक सह कानूनगो का जो पोस्ट है उसके लिए भी एज क्राइटेरिया आपका 2010 का होना चाहिए। अब ये जो है अपडेट दिया गया है आपके लिए, जो छात्र यहाँ पर सम्मिलित थे इन वैकेंसी के फॉर्म भरने को लेकर पिछली बार, ठीक है, उनकी अधिकतम उम्र सीमा होने के चलते उनको एज में रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जा रहा है। अब ये देखिएगा, ये अपडेट है कार्मिक प्रशासनिक सुधार राजभाषा विभाग झारखंड राज्य की तरफ से पत्रांक संख्या ये जारी किया गया है, जिसके आलोक में उक्त शर्त के संशोधन में फलस्वरूप अभ्यर्थियों को उपर्युक्त कंडिका में अंकित पदों के लिए अधिकतम उम्र सीमा में छूट हेतु विज्ञापन चौदह दो हज़ार पंद्रह और पंद्रह दो हज़ार पंद्रह अथवा विज्ञापन संख्या तीन दो हज़ार उन्नीस में किसी एक विज्ञापन में आपको शामिल होना अनिवार्य होना होगा, तभी आपको एज में छूट मिलेगा। मतलब कि ये तीनों में से किसी भी एक फॉर्म को आप भरे हैं तभी आपको यहाँ पे एज में रिलेक्शन मिलेगा, जो छात्र यहाँ पे फॉर्म भरे थे उनको। अब मैं यहाँ पे आपको जो है ना इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखलाना चाहूँगा दोस्तों। ये देखिएगा, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ये ब्राउचर है इसका, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ये बातें भी लिखी गई थी, लेकिन ध्यान सुन लीजिएगा, यहाँ पे जो है ये पत्रांक संख्या जो है सोलह तिहत्तर दिनांक बीस मार्च 2023 के आलोक में ये दिया गया था, जिसमें कि झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2019 के तहत प्रकाशित विज्ञापन तीन 2019 में शामिल वैसे अभ्यर्थी जो कि विज्ञापन संख्या 14 और 15 के बैकलॉग वाले सम्मिलित नोटिफिकेशन में अधिकतम उम्र सीमा में निर्धारण हेतु उनको यहाँ पे दिया गया है। तो ये ध्यान में यहाँ पे रखिएगा ये ये चीज़ें। और ये जो है आपका एज क्राइटेरिया जो है यहाँ पे विज्ञापित पदों के संदर्भ में उम्र की गणना निम्नलिखित संदर्भ तिथियों के आधार पर की जाएगी। तो ये 2019 से अगर काउंट करिएगा तो न्यूनतम उम्र सीमा आपका जो है जो है एक आठ दो हज़ार तेईस से है, जो कि किसके लिए है, तो न्यूनतम यानी कि जो नए अभ्यर्थी हैं, है ना, न्यूनतम उम्र सीमा यानी कि आपका जो एज कैलकुलेशन होगा ये एक आठ दो हज़ार तेईस का होगा और अधिकतम उम्र सीमा जो होगा एक आठ दो हज़ार उन्नीस से होगा। ये अपडेट दिया गया था दोस्तों इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, ठीक है। अब यहाँ पे जो दोस्तों देखिएगा ध्यान से, सहायक प्रशाखा पदाधिकारी यानी कि एसओ का जो पोस्ट है इसके लिए आपका एज कैलकुलेशन एक आठ दो हज़ार पंद्रह से किया जाएगा और कनीय सचिवालय सहायक 2019 से, श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी 2010 से, प्लानिंग असिस्टेंट 2019 से, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी 2010 से, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी 2010 से और अंचल निरीक्षक कानूनगो 2010 से। तो यहाँ पे भी ये बातें लिखी गई हैं और ये बातें यहाँ पे भी बताई गई थी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, ये कि जो भी छात्र जो हैं बीस मार्च 2023 के आलोक में झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी जो अभ्यर्थी हैं 2019 के इस परीक्षा में के तहत प्रकाशित विज्ञापन तीन 2019 में शामिल वैसे अभ्यर्थी जो विज्ञापन संख्या 14 और 15 2015 का बैकलॉग में सम्मिलित रहे हों, उनके लिए एज में छूट है। ये फ्रेशर्स के लिए नहीं है। जो लोग इस नोटिफिकेशन को आप लोगों ने भरा है उनकी एज में यहाँ पे रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जा रहा है। ये बातें यहाँ पे कही गई हैं। अब यहाँ पे देखिएगा तो अधिकतम जो न्यूनतम एज क्राइटेरिया आपका इक्कीस साल है और मैक्सिमम एज क्राइटेरिया पैंतीस साल है, जो कि यहाँ पे विज्ञापन संख्या ये जारी की गई है। अब यहाँ पे जो है अधिकतम उम्र सीमा का जो गणना होगा, है ना, ये चार एक जन चार जनवरी 2021 के द्वारा निर्धारित किया गया है। तो ये अपडेट किया गया है दोस्तों कि 35 साल तक अगर आप छात्र हैं या सैंतीस साल तक आप छात्र हैं ओबीसी में या अदर कैटेगरी में आते हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं या भर सकती हैं। अब ये जो है एज कैलकुलेशन को लेकर अपडेट तो दिया गया है, लेकिन उनके लिए है ये अपडेट जो छात्र यहाँ पे जो है संबंधित हैं पिछले विज्ञापन संख्याओं से संबंधित हैं, ठीक है, जो कि अपने फॉर्म तीन दो हज़ार उन्नीस में शामिल वैसे अभ्यर्थी जो कि विज्ञापन संख्या चौदह में और दो हज़ार पंद्रह वाला है ना बैकलॉग में सम्मिलित रहे हों, उनके लिए अधिकतम उम्र सीमा का निर्धारण यहाँ पे ये किया गया है। तो आई थिंक मुझे लगता है कि आपको ये एज को लेकर जो है अब सारा चीज़ क्लियर होगा। और नया नोटिफिकेशन भी मैंने आपको दिखाया यहाँ से, यहाँ पे जो है आपका साफ-साफ शब्दों में ये बातें भी यहाँ पे लिख दिया गया है और आपके एज में छूट मिलेगा उन्हीं को जो कि पहले से इस फॉर्म को भरे होंगे उनको एज में छूट मिलेगा। नहीं तो आप इक्कीस से लेकर पैंतीस साल आपका एज है तो ही आप इस फॉर्म को भरेंगे, अदर स्टेट वाले या जनरल कैटेगरी वाले, ठीक है। तो ये जानकारी दी गई है दोस्तों, ऑफिशियल थी तो मैंने आपको साझा किया है। इसका एग्ज़ाम पैटर्न दोस्तों देखिए तीन मतलब पार्ट में है, भाग में अगर कहें। पेपर वन जो है आपका दोस्तों जो है क्वालिफाई नेचर का है, इसको क्वालिफाई करना है थर्टी परसेंट लाकर, है ना, सौ नंबर का पेपर होगा यहाँ पे। लेकिन पेपर टू जो है आपका और पेपर थ्री जो है आपका, ये आपका जो है मेधा सूची बनने के लिए तैयार है। यहाँ पे आपका सौ नंबर का पेपर होगा और यहाँ पे डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, तो लगभग जो है ढाई सौ नंबर का पेपर होगा कुल दोनों को मिला के, पेपर टू थ्री को मिला के, जिसमें कि आपका हिंदी वाला भी पेपर है, कंप्यूटर का भी पेपर है, सामान्य ज्ञान का भी पेपर है और झारखंड जीके से भी संबंधित पेपर है। तो यहाँ पे आपको जो है स्कोर करना है अच्छा। तो ये पैटर्न है, मैंने इससे रिगार्डिंग एक वीडियो ऑलरेडी बना के आपको दिया हुआ है, तो उस वीडियो को भी जाके देखिएगा, वहाँ पे सारा डिटेल आपको दिया गया है इसके एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर और बाकी सारी एज क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया को लेकर, फॉर्म कैसे भरा जाए वो भी वीडियो मैंने आपको बना के बताया है उसमें। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद।